नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग उमीद करते हैं पच्छी होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे दोस्तों जिस घड़ी का इंतिजार था वो आने वाला है और 22 जन्वरी 22 जन्वरी 2024 को अध्या में भब राम मंदिर का सिला नियास होने जा रहा है और हमाने माननी है परधान मंतरी श्री नरिंद्र मोधी जी के द्वारा वो भवान राम का मंदिर का प्रांग प्रतिस्ता होगा मंदिर का उद्गाटन होगा दोस्तों कल प्यमोधी गाए हुए थे अध्या में अध्या में एयरपोर्ट और रेल्वे स्टेशन का उन्होंने उद्गाटन किया अमरित भारत ने ट्रेन को उन्होंने चलाया दोस्तों जोकि आपका आनन्द बिहार से अध्या होते हुए बहु सिता मढ़ी और दर्भंगा तक जा में दिवाली मना है क्योंकि इस दिन भगवान राम आ रहे थे राम आएंगे और उसके उपलब्धी में उनके खुसी में आप लोग सभी पूरा भारत मतलब उस दिन जगमग हो पूरा भारत का घर उस दिन साफ सफाई हो और उन्हों साथी साथ कहा है मकर सक्रांती से ले कर कि आपको 22 जनवरी तक सभी जगह जाए वो आपका घर हो मंदिर हो या आसपास में कोई पार्क हो हर एक जगह को स्वक्षता को बनाए रखना है दोस्तों और उन्होंने आवहान किया है 140 करोड देशबासियों से कि आप लोग 22 जनवरी की साम अपने घरों को दिबाली जैस अपने जनवरी को आप लोग आए नहीं आने के लिए क्योंकि बेवस्ता गरवडा सकता है इस रख्षाक्ष्टिकों से उन्होंने काई कि 22 को आप लोग घर रहें 23 के बाद अनंत कालता कि इस मंदीर में आ सकते हैं उन्होंने आवान कि आप लोग जाना के लिए सोच रहें तो आप 22 को आप लोग घर में रहें 23 को भी घर में 23 के बाद उन्होंने बोला है कि आप मंदीर आयोध्या आना चाहते हैं तो आयोध्या करके भवान राम का सिर्वाद ले सकते हैं लिए 22 को छोड़ करके क्योंकि सबी लोग आ जाएंगे तो वहाँ पर दिक्कत हो सकता है उनको भी दिक्कत होगा और मंदीर की सब्सक्राइब दिक्कत हो सकता है जिस कारण से उन्होंने बना किया है तो आप लोग 22 जनवरी को दोस्तों हम लोग दिया जलाएंगे भवान राम का खुशी में तो चली यह जानकारी आपके साथ मुझे सेयर करना था वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताएगा अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों प्लीच लाइक जरूर कीज़ेगा फिर में लेंगे आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखी दोस्तों हाज और आज 31 दिसंबर 2024 है तो उमीद करते हैं यह साल आपका अच्छा से भीता आगले साल भी आप और तरुकी करें अपने जीवन में उचाई पर रहें आपका स्वास्त ठीक हो केरियर के नई उचाई पर आप पहुंचे तो चली फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखी जय भारत